दोस्तों अगर आप कोई बिजनस कर रहे हैं या फिर मार्केटिंग और सेयर्स की फील्ड में हैं तो आपको मार्केटिंग की एक बहुत अच्छी टेक्निक के बारे में जाना चाहिए जोकि आज के टायम पर बहुत ट्रेंड कर रही है और भविश में इसका बहुत ल्दा चलने वाली है ये है एक्स्पीरियेंचल मार्केटिंग ये एक्स्पीरेंशल मार्केटिंग नौर्क चीजा कीज़ समय phenomenal है वहाँ पर हम कस्टूर को ब 술ता हो कि हमारा product या हमारी service इस तरह की है अगर आप इसे use करके देखना चाहते हैं तो देख लीजे और जब customer experience कर लेता है उस चीज़ को उसको अनभाव कर लेता है तब वो final decision लेता है कि हमें ये चीज़ purchase करनी है या फिर नहीं करनी है यहां पर customer को one-to-one experience दिया जाता है कि customer उस चीज़ से satisfied हो जाए वो यह माले कि हाँ मैंने ये चीज़ यूज़ कर ली है अब मैं इसमें पैसा लगा सकता हूँ इससे मुझे फायदा होगा अब यह क्यों माना चारा है कि आज क्रियेट में भविश्व में बहुत सारा ट्रेंड करने वाली marketing टेकनिक है क्योंकि आपने देखा होगा कि लोग marketing से अब ऊप चुके है लोग लगा था उससी तरह कि regular marketing देख रहे हैं लोग banners देख रहे हैं वेबसाइट पर आड देख रहे हैं बहुत सारी चीज़े देख रहे हैं अब लोग यह जानने लगे हैं कि यह पड़िवले company आड कर रही है और कोई आड पसंद नहीं करता जब सामने वाले customer को पता जल जाता है कि सामने वाली company आड कर रही है marketing कर रही है उन्हें sale के लिए push कर रही है तो customer उस चीज़ को अच्छा नहीं मानता है इस चीज़े customer के लिए कुछ हद तक boring हो गई customer यही चाहता है कि जब हमें कोई चीज चाहिए तो हम उससे experience करके देख पा है हम यह जान ले कि हाँ यह चीज हमारे साथ इस तरह से behave करेगी या फिर यह service हमें इस तरह से फाइदा देगी या फिर इस product को यूज करके हमें अच्छा लगेगा हमें satisfaction फील होगा तब ही हम यह चीज़ purchase करेंगे अब लोग इस तरह से market इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें marketing यह technique समझ में आ चुकी है कि सामने वाले customer को हमें fully satisfied करना होगा पहले तब वो product purchase करेगा क्योंकि आशल का time ऐसा आ गया है कि बहुत जादा competition आ गया market हो हर कोई अपना product अपना service बेचना चाहता है और उसके लिए वो कुछ भी discount देने को त्यार है लेकिन customer यह चाहता है कि हम चीजों को पहले यूश करके देख ले हम जब यूश कर लेंगे तो मतलब हम जान लेंगे कि यह चीज़ां अच्छी होंगी हमारे लिए और यहीं पर experiential marketing गी टेकनिक आती है इसे एक example कि तो समझते हैं आप car लेने गए हैं आप car purchase करने गए हैं उसमें थोड़ा पैसा कम पढ़ रहा होता है तब भी सोचते ही पैसा लगा दें क्योंकि मैंने इसका experience लिया है यह चीज़ अच्छी है यह होगी experiential marketing यहाँ पर सामने वाला salesman आपको experience दे रहा है कि आप use करके देखिए और आपको अच्छा लगे तो purchase करिए आपने software service देखी होंगी हर software service में आपको trial का option मिल जाता है कि 15 दिन का trial लीजिए अगर आपको अच्छा लगता है तो आप purchase करिएगा अदरवाइस purchase मत करिएगा आपका trial expire हो जाएगा तो यहाँ पर लोगों को यह फायदा हुआ कि हम software use करना चाहते है अब हमें नहीं पता है कि हम कौन सा software ले तो हमने trial वर्जल ले लिया 15 दिन के लिए trial मिल गया अब हम उसे experience कर सकते है कि सामने वाई चीज़े अच्छी चल रही है या नही या फिर हमारे recording है या नहीं यहाँ पर 15 दिन उस आदमे ने seriously उसे experience किया कि हाँ यह चीज़ कैसे होने वाली है इस software से हमारे business को फायदा हो सकता है या नहीं या फिर इस software के features हमारे business के recording है या नहीं अगर features recording होते हैं तो वो उसे purchase कर लेता है यहाँ पर उसने पहले experience किया पहले यह जान लिया कि हाँ यह particular software service हमारे लिए अच्छी होने वाली है हमारे business के लिए फायदा मन होने वाली है तो उसे purchase कर लिया उसने otherwise purchase नहीं किया तो मतलब यहाँ पर software वालों ने experiential marketing की उन्होंने पहले सामने वाला customer को experience दिया कि आप इसे पहले experience करी है तो यह चीज experiential marketing हो गई आज किल हर software service company पहले customer को trial देना चाहती है इसलिए क्योंकि वो जानती है कि सामने वाला customer बिना experience के purchase करने में इंट्रेस्टेट नहीं है वो डरता है इसलिए पहले उसको experience कराना ज़रूरी है तो यह भी चीज experiential marketing है आपने lens card के बारे में सुना होगा वहाँ पर उन्होंने बहुत अच्छा तरीका निकाला है कि customer अपने उपर lenses को try रखे देख सकता है virtually अब उन्होंने virtually इसलिए निकाला है कि customer कहीं भी हो वो उसे experience करा सकते हैं कि आपके उपर ये lens अच्छा लगेगा customer ने उन चीज़ों को आपने उपर experience करके देखा उन्होंने देखा हमारे उपर अच्छा लग रहा है उन्होंने इस चीज़ को experience किया फिर उन्होंने purchase किया तो अब customer यहांसे satisfied हो गया कि हमने experience कर लिया है और हम purchase कर सकते हैं तो ये चीज़ उनकी भी experiential marketing है अब वो टीवी भी ads लाते हैं तो वहाँ पर दिखाते है customer ट्राइ कर सकता है virtually अपने उपर सारे lenses उसके बाद purchase कर सकता है वो लोग experiential marketing कर रहे हैं तो simple सा यही concept है experiential marketing का कि अगर आप अपने customer को कोई भी चीज़े experience करा रहे हैं उसको experience करा के ये बता रहे हैं कि आप ये product लेने के बात वीरा satisfied होंगे आप अभी इस चीज़ को experience कर सकते हैं तो ये चीज़ आपकी experiential marketing में आ गई अपना कोई फाइदा नजार आया हो तो चैनल को subscribe करिएगा वीडियो लाइक शेयर करिएगा अभी के लिए गुद्बाई